अब आसकती है भारते पूलिस में डिजिटल करांती जीहा आप देखी रहे हैं कई तरह से गुना गड़ रहे हैं गुना होते जा रहे हैं कहीं पे कोई गुथी सुल्जारी जा रही है कहीं पे कोई गुथी सुल्जारी जा रही है और हो सकता है कि इन सब के मद्दे नजर बहुत जल्दी GPRS यानि कि Global Positioning जो सिस्टम होता है वो पुलिस को मुहाया कराया जाए जहाँ भारती पुलिस यानि कि सारी पुलिस आगा है जिसमें महाराष्टा पुलिस हो गए जराथ, UP, सारी पुलिस को GPRS ट्रैकिंग सिस्टम यारनी नेविगेशन सिस्टम से प्रूव किया जाएगा मैं आपको कुछ नेविगेशन सिस्टम के कुछ चांचितर इस वक दिखा भी रहाऊंगा और आगे भी दिखाऊंगा, ये नेविगेशन सिस्टम इस प्रकार से काम करेगा कि पुलिस जब भी कहीं किसी आरोपी को लेके जारी होगी तो इसका जो नेविगेशन का बेल्ट है वो आरोपी के साथ बान दिया जाएगा और ये navigation पुलीस का जो personal होगा या पुलीस अधिकारी जो भी है उसको भी ये GPRS tracking system navigation जो है वो अपने साथ अपने timing पे punch in करना पड़ेगा और जब वो duty off होगा तो उसको punch out करेगा यानि कि अब पुलीस कहां पे खड़ी है वो मानूम पड़ जाएगा जो ये अच्छी हवर है क्योंकि इससे जैसे कि अभी किसी ने threat कर दिया हमारे प्राइम मिनिस्टर को या किसी ने तो इस तरह की चीजों को ये GPRS tracking system जो है बहुत ही काम आएगा इसमें एक चीज़ होगी कि जो RTO पुलीस है ये उनको भी मुहया कराए जाएगा और जो ट्राफिक पुलीस जो जगे पे नहीं खड़े होगी या कहीं और खड़े हो जाते हैं जैसे कि आप सभी जानते हैं कि हर डिपार्टमेंट में कुछ भरस्ट होते हैं तो कुछ अच्छे लोग होते हैं तो उसी प्रकार से ये अच्छे अधिकारियों के लिए बहुत खुशी की बात है हाला कि भरस्ट अधिकारी शायद इससे या करमचारी शायद इससे दुखी हो क्योंकि अब ड्यूटी होगी कड़क जी हाँ क्योंकि जी प्रस ट्रकिंग सिस्टम हर पोजिशन बताएगा जैसे कि यदि ऑन ड्यूटी पे हैं आप कई बार ऐसा होता है कि पुलिस अधिकारी या पुलिस करमचारी ड्यूटी पर होता है लेकिन वो नेगलिजन्स करता है कहीं ड्यूटी के दौरान किदर और गूमने चले जाता है तो ये सारी चीजिए सिप्रस ले से गरूर्राण करांती बहुत जलदी भारतीय प्लिस में भी शामिल हो जाएग हैं और ऐसी सम्मावना दिखती है और यह यदि होता है केंद्र से तो यह बहुत ही बड़ी एक उपादी होगी भारतिय पुलिस के लिए और जैसे की फॉरेंड में आप देखते हैं रैपेड अक्षिन फोर्स हमारे भारत में रैपेड अक्षिन फोर्स को भी जीपी आरेस ट्रैकिंग सिस्टम से नेविगेशन से सज़क किया जाता है तो इसमें क्या होगा इससे दो चीजें होंगी दोस्तों एक तो ब्रष्टा चार कम होगा दूसरा की अलर्टनेस बढ़ेगी कारे की शंता बढ़ेगी अब जैसे एक अपरादी को लेके जा रहे हैं उसको बेड़िया डालें लेकिन अपरादी को भीना बताए उसके साथ में जीपी आरेस ट्रेकिंग सिस्टम भी लगा दिया जाएगा यदि वो अपरादी भागता है या वो अपरादी जैसे कोट में लेके जा रहे हैं या उसको पकड़ रहे हैं तो वो भी पता करेगा दूसरा ये जीपी आरेस नेविगीशन सिस्टम जो है ये फेक एंकाउंटर कोई मीडिया जीए फेक एंकाउंटर था वो था तो इससे पूलीस बच सकती है कि ये फेक एंकाउंटर नहीं था क्योंकि ग्लोब़ल पोजिशनिंग सिस्टम जो उनके शरीर में लगा होगा वो उनकी करेक्ट को बता दिया करेगा जी हां और ये सारो सिस्टम जो है वो कं जो बाकि के पुलिस पर्शनल हैं जैसे कि कॉंस्टेबल हो गए, इंस्पेक्टर्स लेवल हो गए, डीसीपी, सीपी, सभी के पास लगा रहेगा जिस वक्त वो ओन ड्यूटी होंगे क्योंकि ओन ड्यूटी पे आप कहां पे जा रहे हो, कहां नहीं जा रहे हो, यह मालूम नहीं पड़ पाता है तो जितनी भी इंटेलिजेंस एजनसीज हैं या एनफोर्समेंट एजनसीज हैं उनके लिए ये एक बड़ी ही बड़ी एक करांती होगी तो जी यहां दिखते हैं दोस्तों आगे ये करांती कैसे काम आती है, हाला कि इसमें कई बार ऐसा भी होगा कि जो जूटे आरोप पुलिस पे गड़ देते हैं, वो भी आरोप जो है वो सामने आ जाएंगे और जी पी आरेस ट्रैकिंग सिस्टम जो है वो अब पुलिस को रखेगी सतर, जी हां क्योंकि पुलिस को सतर करना पड़ेगा क्योंकि उसको मालूम है कि जी पी आरेस ट्रैकिंग नेविगेशन डिजिटल करांती में वो भी कही न कही दिख रहा है तो ये थे आज के समचार, हमारे साथ और भी आगे की खबरों के लिए जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देखते रहिए नविम्बर उल्वे निउस, मैं था आशिश चौदरी, जैहिन जै महाराश्ट्रा और जैसे ही मैंने ये निउस खतम की, हमारे पास निउस आई है, जी हाँ, सेक्टर बीस में किस तरह से एक महिला ने आत्मत्या करने की कोशिश की और वो उसमें सफल भी हो गई, जी हाँ आखिर लोग आत्मत्या क्यों करते है, शुशान सिंग के इसके बाद ये और उल्वे में ये मेरे खाल से तीसरी या चोथी आत्मत्या है, क्या ये लॉकडाउन का नतीजा है, क्या ये बेरोजगारी का नतीजा है, या ये आपसी ग्रकलेश का मामला है, आखिर क्या कारिता चाहिए चाटू कारिता नहीं चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब का लाल बटन दबाईए और घंटी का बेल ओन कीजिए